नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आपके अपनी YouTube चैनल सेवा आऑन लाइन क्लासेस में। दोस्तों आज कि इस विङ्यो में हम बात करने वाले हैं आर्मी की भरते के बारे में। तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि इस समय आर्मी में जो है वो ट्रेट्समेन की बहुती ज़्यादा कमी चल रही है और यहां पर यह तीसरी लगातार भरती निकली है आर्मी में ट्रेट्समेन की और आपको एक बात और दो भरती निकली है इनके अर्मी में जो है वो ट्रेट्समेन की भरती बरती कमी है और लगातार तीसरी बार इसका नोड़िशन आचुका ऐ यह बहुत बड़ी संख्या मिआ है अगर आप आठाउमी यह दसमी क्लास पास है तो आप इस भरती में apply कर सकते हैं तो भरती process की पूरी जानकरी देने वाले हैं आपके लिए वीडियो में last तक बने रहेगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कर देना और हमारे चैनल पर अगर नए है चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर लें और बैल आइकन को press कर लें जिससे आने वाली वीडियो की notification आप तक पहुंचती रहे तो दोस्तो इस समय हमें join Indian Army याने की Indian Army की official website पर और आज मैं आपको इस भरती के बारे में पूरी जानकरी देने वाले हैं तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो कि यहां पर दोस्तो क्लेक कर लेते हैं और देखते हैं कि आज यह जो भरती है आपको देने वाले हैं, तो आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर soldier, tradesman, 10th pass, ठीक है, तो soldier, tradesman, 10th pass और 8 pass में अंतर क्या होता है, अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दोनों ही भरती दोस्तों, यहाँ पर tradesman की हैं, लेकिन एक जगे 8 और एक जगे 10 class pass ले रहा हैं, ऐसे क्यों है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कि tradesman के अंडर, जो भी trades आती हैं, उन में से केवल दो trades होती हैं, ऐसी housekeeper और messkeeper, जो housekeeper और messkeeper की होती हैं, इन में 8 class pass लिये जाते हैं, और बांकी के trades जो बचती हैं, जैसे दोस्तों होती है, हेर ट्रेसर हो गया, इस्टेवाट हो गया, वसरमैन, टेलर, स्पोर्ट, सपोर्ट स्टाफ, ईवियार, एकुमेंट, गूट रपेर जिसको बोलते हैं, तो बहां की जितनी भी trades हैं, दोस्तों, उन में 10th pass लिये जाता है, केवल, housekeeper और messkeeper में, अगर आप 8. class pass हैं, तो भरती हो सकते हैं, इंडियन आर्मी इसमें एक ऐसी जोब है, जिसमें केवल, आज की डेल में भी, आल्ट मी पास, योबाओं को भरती किया जा रहा है, तो यहां पर दोस्तों, हम आपसे बात कर लेते हैं, इसके लिए दोस्तों, आपको अपलाई करने को, जो age limit होगी, वो साड़े सतरा साल से तेस साल तक होगी, और आपकी जो date of birth है, वो एक अक्टूबर 1997 से, एक अपरेल 2003 के बीच में होनी चाहिए, और आपकी जो height है, वो 170 cm, बेट आपका 50 kg, और आपका जो chest है, वो 77 cm होना ज education qr का दोस्तों मतलब होता है, education qualitative requirement, वो है दोस्तों 10th class pass, अगर आप 10th class pass है, तो आप इस भरती में apply कर सकते हैं, लेकिन सार्थ एक है, कि 10th में आपके 33% marks होने चाहिए, ठीक है, किसी भी subject में मतलब 33% marks से कम नहीं होने चाहिए, उसके बाद में दोस्तों हम बात करेंगे, soldier treatment 8th pass के लिए दोस्तों जो आपकी age limit है, वो same है, साड़े सत्रा साल से 30 साल, और 1 October 1997 से 1 April 2003 के बीच में आपको भरती होना चाहिए, बेट आपका 170 cm, बेट होना चाहिए, आपका 50 kg, और इस भरती में सामिल होने को आपकी जो चेस्ट है दोस्तों, वो 77 cm होना चाहिए, और 17 cm, उसके बाद में दोस्तों 5 cm आपके लिए चेस्ट के लिए फुलाना होगा, यहनि मतलब expansion करना होगा, ठीक है, तो इस भरती में अपलाई करने के लिए आपको only 8 में क्लास पास है, अगर आप तो आप इस भरती में सामिल हो सकते हैं, लेकिन 8 में क्लास में आपके 33% मार् ठीक है, अभी बात कर लेते हैं, दोस्तों यहां पर एक बहुत ही बड़ी चीज की, जो कि आप सभी को पता होना चाहिए, यहां पर बात करते हैं, दोस्तों हम अभी physical की, आपके जो physical requirement होगी, क्या होगी, आप सभी को gd का physical तो पता है, लेकिन आपके मिन में साथ doubt होगा, यह जो भड़ती है only tradesman की, तो यहां पर आपको physical में कुछ relax मिल सकता है, लेकिन दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जिए यो tradesman को physical होता है, बिल्कुल ही same होता है, तो यहां पर कोई भी discount आपके लिए नहीं दिया जा रहा है, लेकिन फिर भी मैं आपके लिए physical के बारे आपको दोस्तों 5 मिनट 30 सेकंड तक का टाइम मिलेगा, अगर आप 5 मिनट 30 सेकंड तक आप पास कर देते हैं, तो आपको group बन में दिये जाएगा, ग्रूप बन है दोस्तों 60 नमबर का, तो आपको पूरे 60 नमबर दे दिये जाएगे, उसके बाद में 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मि में तॉप आलेस सेकंड तक आपने रिजिस को पास की, तो आपको दिये जाएगे दोस्तो, 48 मार्क्स ठीक है, 48 मार्क्स के आपके लिए दिये जाएगे, उसी तरही से अगर आपने पूलप्स लगाएगी, दोस्तों 10 तो आपको 40 मार्क्स, 9 लगाते हैं तो आपको 33 marks 8 pull ups लगाते हैं तो आपके लिए 27 marks 7 pull ups लगाते हैं तो आपके लिए 21 marks और 6 लगाते हैं तो आपको 16 marks दिये जाएंगे एक बात है आपको clear कर देना चाहता हूं मेरे पास में काफी सारे कमेंट्स आते रहते हैं कि सर क्या 6 pull ups में भी हम अगर आर्मी में हम 6 लगाते हैं भरती में तो हम क्या पास माने जाएंगे अपकोस दोस्तों बिलकुल आप पास माने जाएंगे इसमें कोई भी डौट नहीं है क्योंकि यहाँ पर क्या है नंबर आपको सम्दों आप खोदी द के लिए आपको क्यालिफाई करना होता है तो यह होगे दोस्तों आपका फिजिकल अभी हम बात कर लेते हैं यह भरती है कहां पर और किस तारिक मोहनी है इसके online registration कब से पूरी जानकारी आपको दे देते हैं दोस्तों तो इसके लिए हम चलते हैं प्याज में उपर जहां पर मापके लिए पूरी जानकारी देने वाला हूं तो दोस्तों यह जो भरती निकाली है वो यारो रौतक आर्मी रिक्रूटिंग आफिस रौतक ने निकाली हुई है और यह जो भरती है दोस्तों वो राव तुला राम स्टेडियम ड्रेवाडी हर्याणा में होनी है ठीक है और इस भरती में दोस्तों जो ओनलाइन एप्लिकेशन्स हैं आपकी वो तीन अक्टूबर से 16 नौनबर 2020 के बीच में आप अपलाई कर सकते हैं ठीक है और यह जो भरती है वो होनी है दोस्तों आपकी 2 दिसम्बर 2020 से 12 दिसम्बर 2020 कहां पर होगी यह भरती राव तुला राम स्टेडियम ड्रेवाडी ठीक यहां पर जो आपके ओनलाइन रेश्टेशन्स हैं वो 3 अक्टूबर 2020 से 16 नौनबर 2020 तक चलेंगे उसके बाद मां आपके 17 नौनबर से ओनलाइन एप्लिकेशन जिरोंने फिलप की होंगे उनके एडमिट कार्ड आने शुरू हो जाएंगे तो आज की वीडियो में बस इतन नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जेहन जेवाराएं